नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। 30 नवंबर को बना दुर्लभ महासंयोग उत्पन्ना महा एकादशी, गाय को खिला दें ये एक छोटी सी चीज़, रोडपति से करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को उत्पन्ना एकादशी के नाम से जाना जाता है और इस बार यह एकादशी 30 नवंबर दिन मंगलवार को पड़ रही है। इसी दिन देवी एकादशी का प्रागट्य हुआ था। इस दिन को एकादशी जयंती भी मनाई जाती है। वार्षिक उपवास रखने का संकल्प लेने वाले भक्त उत्पन्ना एकादशी एकादशी के व्रत की शुरुआत करते हैं। सभी एकादशी व्रत देवी एकादशी को समर्पित है, जो भगवान विष्णु की शक्तियों में से एक हैं। ऐसा माना जाता है कि एकादशी का जन्म भगवान विष्णु जी का वध करने वाले राक्षस मुर का विनाश करने के लिए भगवान विष्णु जी के देह से ही प्रकट प्रागट्य हुई थी। इसीलिए इस दिन भगवान विष्णु जी के भक्त उनका आशीर्वाद लेने के लिए एकादशी व्रत का व्रत रखते हैं और शुरुआत भी करते हैं। देवी एकादशी भगवान विष्णु जी के सुरक्षात्मक शक्तियों में से एक हैं। इस दिन देवी एकादशी उत्पन्न हुई थी, इसलिए इस एकादशी को उत्पन्ना एकादशी के नाम से जाना जाता है। इसे महा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। इस एकादशी का व्रत करने से अश्वमेध यज्ञ और तीर्थों में स्नान करने का पुण्य फल प्राप्त होता है। उत्पन्ना एकादशी का व्रत करने से कई जन्मों के पाप नष्ट हो जाते हैं। यह एकादशी आरोग्य, संतान प्राप्ति, मोक्ष, धन, वैभव के लिए किया जाने वाला व्रत है। इस दिन से एकादशी उपवास की उत्पत्ति हुई थी। दोस्तों, इस बार उत्पन्ना एकादशी का व्रत 30 नवंबर दिन मंगलवार को रखा जाएगा। और दोस्तों, मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की जो एकादशी आती है, इसी तिथि को उत्पन्ना एकादशी के नाम से जाना जाता है। ये बहुत ही विशेष और शुभ फल दायिनी मानी जाती है। आज के इस वीडियो में हम आपको एकादशी के इस शुभ संयोग के बारे में भगवान श्री हरि विष्णु माँ और माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी जी की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी। भगवान विष्णु जी की कृपा से कष्टों से भी छुटकारा मिलेगा। दोस्तों, इस उपाय को सही प्रकार से करने के लिए आप हमारे इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। तो आइए दोस्तों, जानते हैं इस उपाय के बारे में। उपाय करने के लिए आप एकादशी के दिन स्नान कर लें और सुबह यानी कि ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाएं, स्नान वगैरह करके निवृत्त होकर फिर स्वच्छ वस्त्र, पीले रंग के वस्त्र जो अगर पहने तो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि पीला रंग भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय होता है। तो इस दिन अगर हो सके तो पहन लें, नहीं तो आप लाल भी पहन सकते हैं और जैसे कि आप काले कपड़े भी ना पहने, बाकी सारे कपड़े पहन सकते हैं। आज के दिन पीले रंग के वस्त्र पहनने से विशेष लाभ होता है और फिर अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं।
आपके मंदिर में भगवान विष्णु जी की प्रतिमा है तो उन्हें पंचामृत से स्नान कराएँ। पंचामृत यानी कि दूध, दही, घी, शहद और शक्कर के घोल से आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी को स्नान कराएँ, लड्डू गोपाल को स्नान कराएँ। फिर स्वच्छ जल से स्नान कराने के बाद आप भगवान जी का श्रृंगार करें। अब आप एक शुद्ध घी का दिया जलाएँ और एक सुगंधित अगरबत्ती अवश्य ही जलाएँ। इसके बाद भगवान श्री गणेश जी को प्रणाम करें, भगवान विष्णु जी को प्रणाम करें और माता लक्ष्मी जी को प्रणाम करें। दोस्तों बता दें कि पीले पुष्प, पीले वस्त्र, पीले फल अर्पित करें भगवान विष्णु जी को और लाल पुष्प, लाल वस्त्र, लाल फल अर्पित करें माता लक्ष्मी जी को। दोस्तों एकादशी का जो व्रत होता है ये भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय होता है। एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं तो वहीं माता लक्ष्मी जी भी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। दोस्तों फिर क्या करें, आप एक आटे की एक आटे गूंद लें और एक रोटी बना लें। एक भी बना सकते हैं, दो रोटी भी बना सकते हैं। आटा ले लें, शुद्ध आटा ले लें और उसमें आप शुद्ध जल से आप उसे आटे को गूंद कर रोटी बना लें और रोटी आप यानी रोटी में थोड़ी सी हल्दी और एक चुटकी हल्दी और उसमें आप थोड़े से घी रख लें और थोड़ी सी उसमें मिश्री रख लें। मिश्री ना हो तो गुड़ भी रख सकते हैं और इसमें चाहें तो काला तिल भी रख सकते हैं। और फिर आप भगवान विष्णु जी के सामने वहीं पर रह, रख दें। और देखिए एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप एकादशी के दिन पूजा करें या किसी भी दिन भगवान विष्णु जी की, तो तुलसी का दल जरूर उन्हें भोग लगाएं। तुलसी के पत्ते के बिना भगवान विष्णु जी की पूजा और आराधना अधूरी मानी जाती है। तो आप तुलसी का पत्ता भी आप भोग के रूप में ज़रूर उन्हें अर्पित करें। फिर आप जो हमने बताया कि एक रोटी आपको शुद्ध आटे की रोटी बना लेनी है। रोटी में एक चुटकी हल्दी, थोड़ी सी घी और मिश्री या फिर आप गुड़ रख लें और थोड़ा सा उसमें काला तिल रख लें। फिर आप भोग लगाएं भगवान विष्णु जी को। और इसके बाद आप चुपचाप इस रोटी में आप क्या करें कि इस रोटी को आप मोड़ कर और जाकर गाय को खिला दें। गाय को खिलाने से विशेष लाभ होता है, क्योंकि इस दिन गाय को ये एक चीज़ खिला देने से विशेष उपलब्धियां और मान सम्मान की प्राप्ति होती है। एकादशी के दिन गाय की सेवा करना, गाय की पूजा आराधना करना विशेष फलों को दर्शाता है। माँ लक्ष्मी जी, भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। आप चाहें तो इस दिन जो आपके घर की सबसे पहली रोटी बने, उस रोटी में थोड़ा सा गुड़ और घी और काला तिल और थोड़ी सी मिश्री डाल के आप अपने दाहिने हाथ से आप ऐसे भी गाय को खिला सकते हैं। गाय की पूजा आराधना जरूर करें, क्योंकि गाय में 33 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है। तो इसलिए इस एकादशी के दिन गाय को विशेष रूप से आप उनकी आरती करें, उनकी पूजा आराधना करें। एक दीपक जरूर गौशाला में जलाएं। दोस्तों बता दें कि इस दिन हरी घास अगर आप अपने दाहिने हाथ से खिलाते हैं और अपनी मनोकामना को बोलते हुए, तो अगर आप रोडपति भी हैं तो करोड़पति होने में कोई नहीं रोक सकता, यानी देर नहीं लगेगी। आपकी गरीबी घर का रास्ता भूल जाएगी, करोड़ों का धन मिल जाएगा। यानी आपको एकादशी के दिन गाय की पूजा आराधना तो करनी है, लेकिन ये विशेष वस्तु खिलाना है। लेकिन अगर कुछ भी ना हो तो गाय को इस दिन आप गुड़ और काले तिल से बने लड्डू और घी, गुड़, घी और काले तिल के बने लड्डू भी गाय को आप इस दिन खिला सकते हैं। लेकिन जो सबसे पहले रोटी बनेगी, उस रोटी में गुड़, घी, काले तिल और मिश्री डाल के ज़रूर आपको खिला देना है। ये एक चीज़ खिला देने से विशेष लाभ होता है। गौ माता भी प्रसन्न होती हैं, माता लक्ष्मी जी भी प्रसन्न होती है, भगवान विष्णु जी भी प्रसन्न रहते हैं और आपको मनवांछित फलों की प्राप्ति दिलाते हैं। साथ ही रोडपति से भी करोड़पति बनने में देरी नहीं लगती है और जीवन में यश मान सम्मान की प्राप्ति होती है, धन वैभव का प्राप्त होता है। तो इस दिन जो आप भोग लगाएँगे एक रोटी की, वो एक रोटी में आप यानी गुड़, हल्दी, घी और मिश्री, एक चुटकी हल्दी और एक चुटकी काला तिल डाल के गाय को खिला देना। फिर आप चाहें तो जो भी आपकी यथा योग संभव, जैसे कि इस दिन अगर आपने साबूदाने की खीर बनाई है, चूँकि साबूदाने की खीर बना सकते हैं, चावल इस दिन नहीं खाया जाता है, चावल खाना विशेष लाभ नहीं होता है, पाप लगता है, इसलिए इस दिन चावल ना खाएँ। लेकिन आप साबूदाने की खीर बना लें तो उसे भी भगवान विष्णु को भोग लगा के आप खीर भी एक रोटी में रख के, एक रोटी ले लें और उसमें एक साबूदाने वाली खीर रख के, चूँकि दूध और साबूदाने से बनती है खीर, और थोड़ी सी शक्कर डाल के खीर बना लें और उसको एक रोटी में डाल के गाय को चुपचाप खिला दें तो विशेष मान सम्मान की प्राप्ति होती है, जन्मों जन्मों की गरीबी दूर हो जाती है, यहाँ तक कि रोडपति से करोड़पति होने में देरी नहीं लगती है। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर लिखेगा, ये बेहद चमत्कारिक उपाय है, इस उपाय को ज़रूर करिएगा। और दोस्तों कमेंट में ज़रूर लिखेगा जय महालक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय महालक्ष्मी।